हेलो वन, लोक प्रशासन अर्थात Public Administration विषय वस्तु को लेकर आज मैं यहाँ पर उन सभी अभ्यर्थियों से मुखातिब हो रहा हूँ जिनका या तो optional subject, खासकर optional subject है लोक प्रशासन, लेकिन इसके साथ साथ जीएस के भी उन सभी अभ्यर्थियों को भी बताना चाहूँगा जो कि आप सिविल सेवा की प्रिपरेशन करते हैं। प्रशासन की विषय वस्तु जो है वो जीएस के टॉपिक्स के साथ भी इंटररिलेट करती है। तो मैं यहाँ पर एक वीडियो सीरीज़ शुरू करूँगा और इस वीडियो सीरीज़ को शुरू करने का, प्रारंभ करने का जो मेरा उद्देश्य है वो दो तरीके की चीज़ें हैं। पहला कि आपकी उन समस्याओं का समाधान करना जो कि आपको Public Administration विषय वस्तु को समझने के लिए वहाँ पर समस्या खड़ी करती हैं, और दूसरा उन चीज़ों से अवगत कराना जो कि समसामयिक स्तर पर यहाँ पर विकसित हो रही हैं। तीसरा, आपको कौशल युक्त बनाना, कौशल युक्त इस तरीके से कि आपकी आंसर राइटिंग जो कि आप मुख्य परीक्षा में लिखने जाएंगे वहाँ पर आपको ये लाभकारी हो, आप एक अच्छी आंसर राइटिंग कर पाते हो और उसका जो प्रभाव होगा optional subject के अभ्यर्थियों के लिए, क्योंकि आपको पता है मुख्य परीक्षा में जो सर्वाधिक आप अंक अर्जित कर सकते हैं वो आप अपने वैकल्पिक विषय से कर सकते हैं। ऐसी स्थिति में यह बहुत ज़रूरी हो जाता है कि आपने वैकल्पिक विषय पर आ, अच्छे से ध्यान दें, उस पर गंभीर पूर्वक सिंसियरली जिसको हम कहते हैं कि आप वहाँ पर स्टडी करें, सीरियसली उसको वहाँ पर देखें और यदि कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे उससे अवगत कराएं। इस वीडियो को देखने के पश्चात उन सभी अभ्यर्थियों जो कि मेरे साथ public administration optional subject online पढ़ रहे हैं या ऑफलाइन जिन्होंने पढ़ा है, आपने अब तक जो भी टॉपिक्स पढ़े हैं आपको क्या करना है, इस वीडियो के कमेंट में जाकर के आपको Public Administration से रिलेटेड जो भी कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आ रहा है या जिसको भी लेकर दिक्कत हो रही है, आप यहाँ पर कमेंट बॉक्स में उन कॉन्सेप्ट को डाल दीजिए, कमेंट करके बता दीजिए। मैं अब हर एक वीडियो में ऐसे ही किसी कॉन्सेप्ट को लेकर डिस्कस करूंगा और साथ ही साथ न सिर्फ आपको कॉन्सेप्ट को क्लियर करूंगा, विद एग्जांपल उसको चीज़ें समझाऊंगा, बल्कि साथ साथ वहां पर अगर उससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन भी आया है तो वहां पर वो भी आपको बताऊंगा कि इसकी आंसर राइटिंग भी आप कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पर इस वीडियो का मूल उद्देश्य देखिए, मैं कई सारी चीज़ों को आपको बताने जा रहा हूँ, तो अच्छे से ध्यान से इस वीडियो को पूरा देखिएगा, खासकर वो अभ्यर्थी जिनका Public Administration optional subject है, क्योंकि काफ़ी डिमांड जो है आप लोगों के द्वारा की जाती रही, जो मुझे सुनने को मिला कि आप लोगों को लगातार फ़ोन्स आते हैं और वहाँ पर आप लोगों को कुछ प्रॉब्लम्स आती हैं, तो मैं यहाँ पर उनको धीरे धीरे सॉल्व करने की कोशिश करूँगा। तो यहाँ पर ये वीडियो सीरीज़ जो होती है, ऐसा नहीं कि डेली आएगी और ऐसा भी नहीं कि महीनों में एक वीडियो आएगी। तो यहाँ पर मैं एक रेगुलर बेसिस पर कुछ टाइम पीरियड्स पे जैसे ही मुझे लगेगा कोई टॉपिक लगेगा जो आपको बताना है तो वहाँ पर जैसे ही मुझे टाइम मिलेगा कोशिश करूँगा कि वीक में एक या दो वीडियो ज़रूर आप तक जाएँ। तो चलिए यहाँ पर देखिए क्या है आज के इस वीडियो में, क्या-क्या इस वीडियो के थ्रू Public Administration में आपको देने जा रहा हूँ। सबसे पहली चीज़, मूल समस्या कहाँ आती है? कॉन्सेप्ट। कॉन्सेप्ट यदि आपके समझ में नहीं आता है तभी आप उस विषय वस्तु में या तो बोर हो जाते हैं, या तो उसकी आंसर राइटिंग नहीं कर पाते हैं, या तो आप उसे पढ़ना नहीं चाहते हैं। और ऐसी स्थिति में, इन तीनों ही स्थितियों में यह आपके लिए नुकसानदेह होता है। वो भी ऐसी स्थिति जब आपका एक optional subject ही है। कई बार लोग कोई सब्जेक्ट समझ में नहीं आता है, उसको पूरा पढ़ने के बाद उसे चेंज कर देते हैं, छः महीने, आठ महीने और साल भर भी पढ़ने के बाद। ऐसी स्थिति में आपने एक साल अर्थात एक सब्जेक्ट को आपने छोड़ा तो आपने एक साल अपना खराब किया है। अब एक साल खराब किया है, दूसरा आप नए सब्जेक्ट को चूज करने जा रहे हैं, उस पर भी आप पहली बार पढ़ेंगे तो वैसे भी उसमें ज़्यादा कुछ समझ में नहीं आएगा। उस पर भी महारत हासिल करने के लिए आपको समय देना पड़ेगा, आंसर राइटिंग करनी पड़ेगी, बार बार पढ़ना पड़ेगा, रिवीजन करना पड़ेगा, उसके कॉन्सेप्ट सीखने पड़ेंगे, समझने पड़ेंगे और तब जाकर आपको वहाँ पर भी उस पर एक पकड़ अच्छी बनेगी। तो यहाँ पर ऐसी गलतियां मत कीजिए कि यहाँ पर कोई भी सब्जेक्ट ऑप्शनल से Public Administration की बात नहीं कर रहा हूँ, जो भी आप optional subject पहली बार चूज करते हैं, मैं पहले हमेशा कहता हूँ जब भी आप optional subject का चुनाव करें बहुत समझदारी से करें, क्योंकि आप इसे बार बार अगर चेंज करते हैं तो यहाँ पर आपको बहुत समय लग जाएगा किसी एक सब्जेक्ट पर महारत हासिल करने के लिए, क्योंकि उसको दो तीन चार बार पढ़ने में आपको समय लगेगा। तो Public Administration के अभ्यर्थियों के लिए पहली चीज़ कि जिनका ये optional subject है वो पूरी तरीके से तैयार रहें। आपको कहीं पर भी किसी भी टॉपिक में, पेपर वन में या पेपर टू में, किसी भी अध्याय में, किसी भी चैप्टर में कोई भी टॉपिक समझ में नहीं आया है या कहीं आपको समझने में दिक्कत हो रही है या कोई क्वेश्चन है जो आपको वहाँ पर उसको आप हल नहीं कर पा रहे हैं, तो ऐसी सभी चीज़ों के लिए आपको अपने इस वीडियो में जाना है और वहाँ पर क्या कर देना है, कमेंट करके बताना है कि सर मुझे इन इन टॉपिक समझ में नहीं आया। वो कमेंट के में अगर आप जैसे ही आपने टॉपिक को नोट करेंगे मैं देखूंगा और उसे वहाँ पे अगली अपनी वीडियोस में उस टॉपिक्स को लेकर डिस्क्राइब करूंगा और वहां पर समझाऊंगा। यदि कोई क्वेश्चन है, क्वेश्चन यदि आप सॉल्व नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है, तो मैं क्वेश्चंस को भी सॉल्व कराऊंगा आपको, ठीक है। हो सकता है एक वीडियो आपकी कॉन्सेप्ट टॉक को लेकर हो, उस कॉन्सेप्ट में जो टॉपिक्स है उसी को रिलेटेड एक क्वेश्चन आपको दिया जाए, या फिर अगर पहले से आया हुआ है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर में तो वहां पर उसकी आप आंसर राइटिंग कैसे करेंगे, क्या-क्या चीज़ें उसमें करनी है, वो वहां पर आपको समझाया जाएगा। ये तो optional subject के अभ्यर्थियों के लिए है, लेकिन एक चीज़ और ध्यान रखना है, ऐसे भी अभ्यर्थी हैं जो इनका Public Administration optional subject नहीं है, लेकिन जीएस का जो टॉपिक है उसमें में भी Public Administration अर्थात प्रशासन से संबंधित विषय वस्तु पूछी जाती है। जैसे आपको पता है पेपर टू जो है उसमें पॉलिटी आती है और पॉलिटी के साथ साथ वहां पर दूसरा टॉपिक आता है गवर्नेंस का।
इसी में आपका सोशल जस्टिस का टॉपिक आता है और साथ ही साथ आपकी एथिक्स आती है। ठीक है, ये कुछ टॉपिक्स हैं जहां पर आपको प्रशासनिक व्यवस्था को समझना जरूरी है। एथिक्स में निर्णय कैसे लिए जाते हैं, वहां पर आपके प्रशासनिक मूल्य क्या होते हैं वो समझना जरूरी है। तो वो भी आपको Public Administration में पढ़ाया जाता है और यहाँ पर आपको एथिक्स में भी पढ़ना पड़ता है, तो यहाँ पर उन क्वेश्चंस को भी हम यहाँ पर देख लेंगे। पॉलिटी के से रिलेटेड क्वेश्चन भी यहाँ पर हमें पेपर टू जो है Public Administration का पेपर टू वो पूरा पॉलिटी है, तो वहां पर इससे रिलेटेड क्वेश्चन देख लिए जाएंगे। सोशल जस्टिस अर्थात समाज में यहाँ पर किस तरीके की समस्याएं हैं, इसमें गैर सरकारी संगठनों की अपनी क्या भूमिका है, प्रशासनिक व्यवस्था कैसे कार्य करती है, उन सारी चीज़ों को देखेंगे। और गवर्नेंस के के अंतर्गत यहाँ पर सुशासन क्या है, ई गवर्नेंस सिस्टम क्या है, कंप्यूटर टेक्नोलॉजी प्रौद्योगिकी का प्रयोग कैसे किया जाता है, तो इस तरीके के जो टॉपिक्स आप जीएस में पढ़ते हैं वो भी कहीं ना कहीं Public Administration से इंटररिलेट करता है। तो मैं ऐसे भी टॉपिक्स को यहाँ पर कवर करूंगा इस कॉन्सेप्ट ऑफ Public Administration के वीडियो में। तो आप सभी भी ये इस वीडियोस को देख सकते हैं और यहाँ पर गवर्नेंस, सोशल जस्टिस, पॉलिटी और एथिक्स से रिलेटेड जो जीएस के टॉपिक्स हैं उसको भी हम यहाँ पर कवर अप करेंगे और आप उसका लाभ उठा सकते हैं। तो अगर आपको भी कोई टॉपिक है जो नहीं समझ में आया है तो आप भी कमेंट में जाना है और वहां पर जाकर अपने प्रॉब्लम्स को, जो चीज़ें या कॉन्सेप्ट को जो नहीं समझ में आया है वो उसे आप नोट कर देना है। अब देखिए, ये तो चीज़ें हो गई कि हमने क्या कवर कर लिया कि Public Administration कॉन्सेप्ट टॉक के अंतर्गत optional subject को भी कवर कर लिया और जीएस के टॉपिक्स को भी कवर कर रहे हैं। साथ ही साथ आपकी आंसर राइटिंग भी optional subject की वहां पर कराई जाएगी। चौथी जो चीज़ यहाँ पर ज़रूरी है इस वीडियो में वो है करंट। रीज़न क्या है कि देखिए, प्रशासनिक व्यवस्था में भी परिवर्तन होते हैं और परिवर्तन होने का जो आधार है वो आ, सरकारों के द्वारा, संसद के द्वारा आ, लाए जाने वाले कानून, अधिनियम, आदेश और उसके कारण जिस तरीके से प्रशासनिक व्यवस्था में परिवर्तन आता है, सामाजिक व्यवस्था में परिवर्तन आता है, उसे भी हमें समझना जरूरी है। ठीक है, तो यहाँ पर हम current affairs को भी कवर करेंगे। current affairs के अंतर्गत यदि मान लीजिए सरकार के द्वारा कोई नीतिगत या फिर कोई अध्यादेश लाया गया या कोई कानून बनाया गया है या फिर कहें कि कोई परिवर्तन लाए गए हैं, जैसे कि लाल बत्ती और नीली बत्ती का एक कॉन्सेप्ट आपको पता है। सरकार ने 2017 में यहाँ पर आ, कानून के माध्यम से लाल बत्ती को सिर्फ आपातकालीन सेवाओं के प्रयोग करने के लिए वहाँ पर लगा दिया है, नीली बत्ती के साथ भी ऐसा किया। तो वहाँ पर इस तरीके के कॉन्सेप्ट क्या होते हैं, Public Administration में पूछ लिए जाते हैं, तो हम इसे भी यहाँ पर समझने का प्रयास करेंगे। तो इस तरीके की current affairs में सरकार के द्वारा जैसे द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग की रिपोर्ट्स आई, ठीक है, उसको गठित कर दिया। तो इस तरीके की प्रशासनिक व्यवस्था में हुए परिवर्तन, उसके लिए लाए गए सुधार के लिए उठाए गए कदम या कोई पॉलिसी, नीतियां, इन सभी चीज़ों को भी हम यहाँ पर पढ़ेंगे। current affairs के अंतर्गत अगर ऐसा कुछ आया हुआ है तो उसको भी समझने का प्रयास किया जाएगा।
इस तरीके से ये जो वीडियो सीरीज़ है इसे बहुउद्देशीय और बहुआयामी दृष्टिकोण से प्रारंभ किया जा रहा है, जिसका मूल उद्देश्य यहाँ पर Public Administration के अभ्यर्थियों की समस्याओं का निराकरण करना है, उनकी आंसर राइटिंग की क्षमता को बेहतर बनाना है, समसामयिक विषयों के साथ उन्हें अवगत कराना है और साथ ही साथ यहाँ पर आ, सामाजिक कह सकते हैं कि सामान्य अध्ययन के अभ्यर्थियों को भी यहाँ पर इससे जोड़ना है, प्रशासनिक विषय वस्तुओं से उनकी समझ को बेहतर बनाना है, जो कि आपको मूल रूप से सामान्य अध्ययन में आप पढ़ते समय वहाँ पर कहीं ना कहीं एक डिलेमा रह जाए या फिर कोई आपको चीज़ें समझ में नहीं आई हुई हैं तो भी आप इसे यहाँ पर देख करके इसे समझ सकते हैं। तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। आप इस वीडियो में जो चीज़ें मैंने बताई हैं आप सभी तैयार हो जाइए Public Administration के विषय वस्तु को यहाँ पर पढ़ने समझने के लिए और नई चीज़ों को सीखने के लिए। अब आपका काम यह है कि इस वीडियो के लास्ट में, जैसा मैंने शुरुआत में भी कई बार बोला है कि कमेंट बॉक्स में आप जब तक ये नहीं बताएंगे कि कहाँ दिक्कत है, मेरी अगली वीडियो नहीं आएगी, ठीक है। तो यहाँ पर आपको वीडियोस में जाना है और जहाँ पर भी जो भी टॉपिक्स आपको समझ में नहीं आए हैं कमेंट में ज़रूर लिख के बताइए। तो आज के इतना ही, थैंक यू सो मच. अच्छे स्टडी करते रहिए और पेपर ज़्यादा कहते हैं प्री का जो एग्ज़ाम है वो बहुत करीब है, तो वहाँ पर उस पर भी फोकस बनाए रखिए और एक तरफ थोड़ा बहुत अपना ऑप्शनल को पर आप नज़र रख सकते हैं, क्योंकि वीडियो में बहुत ज़्यादा इसलिए दूंगा नहीं, जो प्रॉब्लम्स हैं सिर्फ उसे ही सॉल्व करने की कोशिश की जाएगी। ऐसा नहीं है कि हम शुरू से लास्ट तक यहाँ पर पूरा का पूरा Public Administration ऑप्शनल पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है। Thank you.